jammu और कश्मीर के Kathua जिले में अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर सुरक्षा बलों ने आतंकियों की सर्च ऑपरेशन शुरू किया है। सुरक्षा बलों को इलाके में करीब पांच हथियारबंद संदिग्ध आतंकियों की मौजूदगी की खबर मिली थी। Kathua जिले के जफाना गांव में रहने वाले एक शख्स ने दावा किया कि एक आतंकी उसके घर में आया और खाना मांग रहा था। इन सब के चलते लोगों ने सरकार से मांग रखी है कि सरकार को यहां पर परमानेंट एक चेक पॉइंट बनाना चाहिए। jammu के Kathua इलाके में नियंत्रण रेखा के पास एक गांव से पाकिस्तानी घुसपैठिए को गिरफ्तार किया गया है। अधिकारियों ने बताया कि कम से कम पांच लोगों की संदिग्ध गतिविधि का पता चलने के बाद Kathua जिले में अंतर्राष्ट्रीय सीमा के पास बड़े पैमाने पर तलाशी अभियान शुरू किया गया था। अधिकारी ने कहा, इसी दौरान एक पाकिस्तानी घुसपैठिए को jammu के बाहरी इलाके खौर के पल्लनवाला इलाके में नियंत्रण रेखा के पास खुई गांव से गिरफ्तार किया गया। पकड़े गए घुसपैठिए की पहचान जहीर खान के रूप में हुई है, जो कराची का रहने वाला है। अधिकारियों ने बताया कि एक पुलिस टीम ने उसे संदिग्ध तरीके से घूमते हुए देखा और उसे स्थानीय पुलिस चौकी ले जाया गया, जहां उसने अपनी पहचान बताई और दावा किया कि वह अनजाने में सीमा पार कर आया है। उन्होंने कहा कि गिरफ्तार व्यक्ति के खिलाफ कानून की संबंधित धाराओं के तहत मामला दर्ज किया है और आगे की जांच जारी है। अधिकारियों ने बताया कि कुछ ग्रामीणों ने भोजन की तलाश कर रहे पांच संदिग्ध आतंकवादियों की मौजूदगी को लेकर सूचना दी। इसके बाद Kathua जिले में मंगलवार सुबह पुलिस, सेना और बीएसएफ ने राजबाग इलाके के जुथाना गांव में एक संयुक्त तलाशी अभियान शुरू किया।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।